हेलो, जय श्री राम। तो आज हम butterpaper बनाएंगे। ये मुझे रेजिन आर्ट में काम आने वाला था, मुझे फ्लावर्स को ड्राई करना था, तो उसके लिए मेरे को ये बेस्ट लगा, इससे हम कर सकते हैं। बट आप इसे किचन में भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी बेकरी सामान में ये यूज़ आता है। तो स्टार्ट करते हैं, वीडियो में दिखाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने ब्रश है जो कि मेरे पास नहीं है, तो मैंने अपने डब्बे में से, अपने बॉक्स में से कुछ कॉटन निकाल लिया और कॉटन का यूज़ करेंगे। तो ये कॉटन है, इसमें ग्रीन ग्रीन सा कुछ लग रहा है, वो मैंने हटा दूंगी बाद में। फिर इस कॉटन को फिर हमने ये शीट लिए रिम में से, वाइट शीट्स, जो कि हमें butterpaper बनाने में काम में आएंगी। इससे हम घर पे आसानी से बना सकते हैं। हमें बस तीन चीज़ें चाहिए होंगी ये बनाने के लिए, जिसमें से दो मैंने आपको बता दी। फिर मैं गई किचन में, मैंने किचन से उठाया ऑयल, जो कि सरसों का तेल है। मोस्टली गांव में सरसों का तेल ही यूज़ करते हैं, ये मिल जाता है। गांव में ही मैं रहती हूँ और गांव में ये ही अवेलेबल रहता है। तो ये मैंने तीनों चीज़ ले ली। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे butterpaper बनाना। तो कॉटन पे हम इस ऑयल को लगा के नीचे हमें और पेपर्स रखने हैं ताकि ऑयल वेस्ट ना हो, और हम ऐसे इस पे पूरे पेपर पे लगाते रहेंगे, सेम ऐसे लगाएंगे। और ये लास्ट में कुछ पूरा ऑयल लगा देंगे इस पे, पूरे पे आ जाना चाहिए। कॉटन की हेल्प से मतलब थोड़ा जोर आएगा, टाइम लगेगा, मैं मुझे भी काफ़ी टाइम लगा था, तो ऐसा बन जाएगा। देखो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये कुछ ऐसे अलग करने के बाद में ये नेक्स्ट वाले पेज पे भी देखो काफ़ी ऑयल आ गया है और इसमें हाथ आर पार दिख रहा है, ट्रांसपेरेंट है बिल्कुल। और अब हम ऐसे ही सेम और भी बना लेंगे। हम एट पीस और रेडी करेंगे ऐसे ही। हमारे वो सारे पीस रेडी हैं। अब हम वन बाय वन एक जो हमने रेडी किया है butterpaper उसे और उसके ऊपर एक वाइट शीट नॉर्मल रखते जाएंगे। ऐसे हमने एक एक रख दिया, एक के ऊपर एक, और फिर इन सबको देखो एक के ऊपर एक है, एक के ऊपर मतलब वाइट नॉर्मल शीट है, ताकि जो भी ऑयल है वो एब्सॉर्ब कर ले। तो अब इसे हम दबा के रख देंगे किसी भारी चीज़ के नीचे और चौबीस घंटे बाद में देखेंगे। तो चौबीस घंटे बाद में ये कुछ ऐसे हैं, इनका सारा ऑयल जितना भी मेरे पहले हाथ में लग रहा था टच करने पर, अब वो एक भी नहीं है, एकदम ट्रांसपेरेंट बन गया अच्छे से। और जो वाइट शीट्स थी उन्हें अलग अलग कर लेंगे, उन पे भी काफ़ी हद तक ऑयल आ गया है। वैसे तो सेम बन सकती थी बट ये नहीं बनी, मैंने कम ऑयल यूज़ किया था तो नहीं बनी, नहीं तो वो भी सारी ट्रांस बिल्कुल butterpaper बन जाती।
अभी ये वाले बन चुके हैं तो उनका भी हम यूज़ कर सकते हैं, उनमें भी काफ़ी हद तक ये butter paper की तरह बन गए, बट इनमें कम है तो थोड़े बहुत ऐसे हैं, तो हमने बना लिया है। तो अब
तो अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि मैं इसका यूज़ कैसे करने वाली थी रेजिन आर्ट में फ्लावर्स को ड्राई करने के लिए। तो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कैसे मैं इसे करती हूँ।
जाते जाते आप प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर कर दो वीडियो को, और अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। And bye, thank you for watching.